Twitter के मुख्य कार्यकारी अधिकारी Jack Dorsey ने अपना पद छोड़ने का ऐलान कर दिया है। डोर्सी ने कंपनी के कर्मचारियों को लिखे एक पत्र में कहा है कि कंपनी में को-फाउंडर और सीईओ तक की भूमिका निभाने के बाद लगभग सोलह साल के बाद मैंने फैसला किया है कि आखिरकार मेरे जाने का समय आ गया है। twitter ने सोमवार को घोषणा की है कि कंपनी के मुख्य तकनीकी अधिकारी Parag Agrawal Jack Dorsey की जगह लेंगे। सोशल मीडिया कंपनी ने बयान में कहा है कि निदेशक मंडल ने सर्वसम्मति से Parag Agrawal की सीईओ और बोर्ड के सदस्य के रूप में नियुक्ति को तत्काल प्रभाव से मंजूरी दे दी है। बता दें, डोर्सी के बाद अब Parag Agrawal को twitter का नया सीईओ नियुक्त किया गया है, जो कि भारत के लिए अपने आप में एक गर्व की बात है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं आखिरकार Parag Agrawal है कौन। तो सबसे पहले बता दें, Parag Agrawal ने भारत की सबसे प्रतिष्ठित संस्थानों में से एक IIT से पढ़ाई की है। उन्होंने आईआई बॉम्बे से पढ़ाई की है। उन्होंने अपनी schooling atomic energy central school से की है। Parag Agrawal ने IIT बम्बई से इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने के बाद डॉक डायरेक्टर स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से किया है। एक विशेष सॉफ्टवेयर इंजीनियर के रूप में twitter ज्वाइन किया था और फिर चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर बने। twitter से पहले Parag Agrawal माइक्रोसॉफ्ट, याहू और A T and T labs के साथ काम कर चुके हैं। Parag Agrawal ने IIT बॉम्बे से कंप्यूटर साइंस और इंजीनियरिंग में बीटेक की पढ़ाई की है और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में पीएचडी पूरी की है। इसके बाद साल दो हज़ार ग्यारह में उन्होंने twitter ज्वाइन किया था। इसके बाद से ही वो twitter से जुड़े रहे। वो बीते दस सालों से twitter से जुड़े हुए हैं। वहीं पूर्व सीईओ Jack Dorsey ने कहा कि Parag Agrawal उनकी पहली पसंद है। पराग की तारीफ करते हुए Jack Dorsey ने कहा है कि वो हमेशा विपरीत परिस्थितियों में भी कंपनी के साथ खड़े रहे हैं। उन्होंने कहा कि पराग ने बतौर इंजीनियर यहां काम शुरू किया था और आज वो सीईओ हैं। twitter के पूर्व सीईओ ने ट्वीट करके यह जानकारी दी है कि पराग को एक मिलियन डॉलर का सालाना पैकेज दिया जाएगा। डेली अपडेट्स पाने के लिए हमारे channel the vocal news Hindi को सब्सक्राइब करें।